नमस्कार दोस्तों, मैं लेके चलता हूँ एक बेकरी में जहां पे पूरा सैटप लगा हुआ है, बेकरी का जो आप लोग पूछते हैं कि क्या क्या लगाना चाहिए, तो यह है प्लैनेटरी मिकसर 40 लिटर में इन्होंने लिया है, फैक्टरी मेड जो हमारे फैक्टरी में बन अब देख सकते हैं, यह प्रोड़क्त है यह हमारा ओवन उसके बगल में आपको प्रूविं चैमबर देखने को मिलेगा, टबल ट्रोली का जो कि 36 ट्रे रोटरी ओवन के अकोर्डिंग बनाया हूँ है, डीजल ओवन है आप देख सकते हैं, और यह देखिए, रोटेशन हो जो की बहुत कम लोग को देखता है, और यह स्टील आप जिंदल का यूज परते हैं, यह कंट्रोल पेनल है जो डिक किसी को मिलता नहीं है, देखने को, अब हम ले चलते हैं, आपको वह दिखाने हैं, जैसे यह लोग जो काट रहे हैं, लाधी काट रहे हैं, छोटे से से अ अभी अगले वीडियो में आपको देखने को मिलेगा कि उसमें रस्क बना हुआ और उसकी कलरिंग लाजवाब है तो यह वर्किंग टेबल है देखें आप ऐसा भी वर्किंग टेबल बना सकते है देखें लोहे का वो बना रखा और लक्कड का फट्टा रख दिया है यह हमार अगर रोटरी ओवन चाहिए तो प्लीज हमें कॉंटक करें और देखें यह जो प्लारिंग देखें आप सुरू से एक कलर भी डिफरेंस नहीं निकाल सकते है हमारे रोटरि ओवन में यह खासियत है हमारे रोटरी ओवन की और क्वालिटी तो आप देखी सकते है सामने और यह हमार डबल टॉली मैंने बताया भी आपको और इससे पहले जो वीडियो आपने देखा था उसमें उन्होंने रस के लिए जो लादी बना रहे थे इसमें और यह हमारा फुली स्टेल स्टील है आप इतने से सेट अप से आप कोई भी बेकरी आइटम लादी का काम से तेगा...